Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपको इंडिया और इंटरनेशनल Daily Current Affairs के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस 28 जून के हैं। जल्दी हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोज़ के अपडेट पाने के लिए study zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, ISSF junior विश्व कप चैंपियनशिप में 10 मीटर वुमेन एयर पिस्टल प्रतियोगिता में किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया? तो इसमें आंसर आएगा मन्नू भाकर ने। मन्नू भाकर झज्जर के गोरिया गांव की रहने वाली है और मन्नू भाकर का जन्म 18 फरवरी 2002 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने ISSF junior विश्व कप 2018 में स्वर्ण पदक जीता? तो इसमें आंसर आएगा सौरभ चौधरी ने। सौरभ चौधरी उत्तर प्रदेश के मेरठ के रहने वाले हैं और इन्होंने 10 मीटर पिस्टल स्पर्धा में 243.7 अंकों के साथ पहला स्थान हासिल किया और यह प्रतियोगिता जर्मनी के सुहेल में चल रही है। और राष्ट्रमंडल खेलों के चैंपियन अनीस भानवाला ने पुरुषों की 25 मीटर रैपिड पिस्टल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने भारत से निम्नलिखित आयातों में से किस पर शून्य तक शुल्क कटौती की घोषणा की है? तो इसमें आंसर आएगा सोयाबीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुवाहाटी में राष्ट्रीय वरिष्ठ एथलीट स्पर्धा का कौन सा संस्करण शुरू हुआ है? तो इसमें आंसर आएगा 58। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलिस्तीनी शरणार्थियों के कल्याण के लिए काम कर रही संयुक्त राष्ट्र की संस्था UNRWA के रूप में जानी जाती है। UNRWA का पूरा नाम क्या है? तो इसमें आंसर आएगा, इसका पूरा नाम है United Nations Relief and Works Agency. Next question है, सेशेल्स हिंद महासागर में एक द्वीप समूह और संप्रभु राज्य है। यह निम्नलिखित देश से स्वतंत्र होकर बना है। तो इसमें आंसर आएगा यह ग्रेट ब्रिटेन से स्वतंत्र हुआ है और इसको आज़ादी 1976 में मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने 2+1 प्रारूप के एक नई वार्ता तंत्र का प्रस्ताव दिया। इस वार्ता तंत्र में 2 का मतलब चीन और निम्नलिखित देश में से कौन सा देश है? तो इसमें आंसर आएगा, इसका मतलब है चीन और भारत। चीनी प्रस्ताव के तहत चीन और भारत संयुक्त रूप से तीसरे क्षेत्रीय देश के साथ बातचीत कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 ICC महिला विश्व चैंपियनशिप T20 की मेजबानी करने वाला कौन सा देश है? तो इसमें आंसर आएगा वेस्ट इंडीज में 9 नवंबर से 24 नवंबर तक ICC महिला विश्व T20 championship होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालदीव के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो इसमें आंसर आएगा मालदीव के वर्तमान राष्ट्रपति है अब्दुल्ला यामीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ छोड़ने के ब्रिटेन के फैसले को लागू करने वाला एक विधेयक महीनों के बहस करने के बाद कानून बन गया। संधि का कौन सा अनुच्छेद किसी यूरोपीय संघ के सदस्य को स्वतंत्र रूप से छोड़ने का अधिकार देता है? तो इसमें आंसर आएगा अनुच्छेद 50। और संधि का अनुच्छेद 50 किसी यूरोपीय संघ के सदस्य को स्वतंत्र रूप से छोड़ने का अधिकार देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा सौर चक्र मिशन की शुरुआत की गई, यह किससे संबंधित है? तो इसमें आंसर आएगा सौर चक्र मिशन कारीगर सब्सिडी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोहाइजल कवक या माइक्रोहाइजल फंगाई जो हाल ही में खबरों में रहा के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? आपके पॉइंट्स है, यह पेड़ों को मृदा से पोषक तत्व प्रदान करता है। सेकंड है, उच्च पोषण स्तर पर यह कवक पोषक के बजाय प्रदूषक में परिवर्तित हो जाता है। तो इसमें आपके ये दोनों पॉइंट्स ठीक है, तो आपका आंसर रहेगा ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को डोर्नियर DO 228 नामक विमान उपहार में दिया? तो इसमें आंसर आएगा सेशेल्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकी हेली जो अभी भारत के 3 दिवसीय दौरे पर है, वे किस देश की राजदूत या किस देश की एम्बेसडर है? तो इसमें आंसर आएगा अमेरिका की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का कौन सा राज्य है no toilet no bride resolution pass करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया? तो इसमें आंसर आएगा no toilet no bride resolution pass करने वाला भारत का पहला राज्य है हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एयरटेल भारती का नया CEO और MD नियुक्त किया गया है? तो इसमें आंसर आएगा अजय चितकारा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा एम पासपोर्ट सेवा नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो इसमें आंसर आएगा एम पासपोर्ट सेवा सुषमा स्वराज द्वारा लॉन्च किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा launch human rights value and cultural ethos नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसमें आंसर आएगा, इस पुस्तक के लेखक है doctor RP Dokhalia. Next question है, हाल ही में किसने ब्रेक्सिट लॉ को मंजूरी दी है? तो इसमें आंसर आएगा ब्रेक्सिट लॉ को मंजूरी महारानी एलिजाबेथ ने दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र की सरकार ने फ्लोटिंग ऊर्जा संयंत्र के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? तो इसमें आंसर आएगा सतीश चौहान की अध्यक्षता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑक्सीटोसिन पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है, यह कब से प्रतिबंध किया जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा ऑक्सीटोसिन पर प्रतिबंध 1 जुलाई से किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग दिवस कब मनाया गया? तो इसमें आंसर आएगा यह दिवस 27 जून को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना की राशि 5 लाख से बढ़ाकर 7 लाख कर दी गई है, यह किस राज्य की योजना है? तो इसमें आंसर आएगा बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना उड़ीसा की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने असम में बाढ़ राहत के लिए कितना बजट जारी किया है? तो इसमें आंसर आएगा 340 करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में CBIC के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इसमें आंसर आएगा S Ramesh. Next question है, हाल ही में किसे विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसमें आंसर आएगा विश्व खाद्य पुरस्कार से डॉक्टर डेविड नार्बो और लॉरेंस हद्दाद को सम्मानित किया गया। तो इसमें आंसर आएगा option D, B and C दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने देश भर में कुल कितने वन धन केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो इसमें आंसर आएगा टोटल 3000 वन धन केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बुर्किंग ब्लॉक द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत कब तक पूर्णतः गरीबी मुक्त हो जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा 2030 तक। कल के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस में से आपके लिए दो क्वेश्चन क्विज में है, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने भूमिगत पानी की कमी की जांच करने हेतु पानी बचाओ पैसे कमाओ योजना शुरू की है? आपके ऑप्शंस है बिहार सरकार, पंजाब सरकार, झारखंड सरकार और राजस्थान सरकार।
क्विज में आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे tribal queen of the year का पुरस्कार दिया गया है? आपके ऑप्शंस है Pallavi Durua, Kanchana Manjhi, Rashmi Rekha, Rajesh Prabhakar. Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook link पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook link नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।